हेलो दोस्तों, the ultimate sports में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, सिंगापुर में एशियन क्रिकेट काउंसिल की मीटिंग चल रही थी, उसमें ये फैसला लेना था कि 2020 का एशिया कप कौन होस्ट करेगा। सभी टीमों की सहमति से ये फैसला लिया गया कि 2020 का एशिया कप पाकिस्तान होस्ट करेगा और ये भी तय हो गया कि India 14 साल बाद पाकिस्तान जाएगा और पाकिस्तान में जाके क्रिकेट खेलेगा। आखिरी बार India 2005 में पाकिस्तान गया था, पाकिस्तान के साथ वनडे और टेस्ट सीरीज खेलने। उसके बाद India का शेड्यूल था कि India 2009 में पाकिस्तान के साथ सीरीज खेलने पाकिस्तान जाएगी, पर उससे पहले 2008 में मुंबई का टेरर अटैक हो गया और सारे सारे क्रिकेटिंग रिश्ते पाकिस्तान के साथ खत्म हो गए। India और पाकिस्तान के बीच फिर से 2012 में क्रिकेट के रिश्ते सुधरे। बीसीसीआई ने पाकिस्तान को भारत बुलाया तीन वनडे और दो टी ट्वेंटी खेलने के लिए, पर 2005 से अभी तक भारत कभी पाकिस्तान नहीं गया। 2012 के बाद से India और पाकिस्तान ने कोई बायलैटरल सीरीज भी नहीं खेली है, वो सिर्फ आईसीसी टूर्नामेंट और एसीसी टूर्नामेंट में ही खेले हैं। भारत और पाकिस्तान का आखिरी मैच 2018 के एशिया कप में हुआ था, जहां पे भारत ने पाकिस्तान को हराया था और फाइनल में बांग्लादेश को हरा के एशिया कप भी जीता था। इससे पहले 2017 के चैंपियंस ट्रॉफी में भी भारत और पाकिस्तान भिड़े थे, जहां पे ग्रुप स्टेज में भारत ने पाकिस्तान को मात दी थी और फाइनल में पाकिस्तान ने भारत को मात दी थी। 2019 के वर्ल्ड कप में भी भारत और पाकिस्तान भिड़ने वाले हैं इंग्लैंड के मैनचेस्टर के ओल्ड ट्रैफर्ड ग्राउंड में। तो दोस्तों, ये भारत और पाकिस्तान दोनों ही फैंस के लिए खुशखबरी है कि भारत एक बार फिर पाकिस्तान जाके खेलना शुरू करेगा और उम्मीद करते हैं कि भारत और पाकिस्तान के खेल के रिश्ते सुधरे। और ऐसे वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, लाइक करें इस वीडियो को, शेयर करें इस वीडियो को और कमेंट करें इस वीडियो पे। जय हिंद दोस्तों।